Welcome to my channel I आज हम पढ़ेंगे नया रास्ता बुक। ADHYAY-7 आखिर सरिता को देखने का दिन आ ही गया। अमित के घर में विशेष चहल पहल थी। अमित की माताजी में विशेष उत्साह नजर आ रहा था। जैसे कि ये सब जो काम है, प्लान, ये सब अमित की माताजी का था, इसलिए उनमें विशेष उत्साह नजर आ रहा था। माताजी के कहने में आकर उसके पिता भी इस रिश्ते में रुचि लेने लगे थे। माताजी ने जैसे उनको फोर्स किया था पत्र लिखने के लिए, तो अब पिताजी समझे कि अब तो कुछ नहीं हो सकता है, तो हम इसी में अगर इंटरेस्ट ले तो ज़्यादा अच्छा होगा। अमित की बहन मधु भी अपनी होने वाली भाभी को देखने के लिए उत्सुक थी। अमित की बहन मधु तो छोटी थी, उसको तो जो हो रहा था बस उसमें शामिल होना था, कुछ बोलना नहीं था, क्योंकि ये बस माता पिता और अमित की जिंदगी का सवाल था। तो इसलिए अमित की बहन मधु भी जो हो रहा है उसी में उत्सुकता दिखा रही थी। घर में सब उत्साहित नजर आ रहे थे, सिर्फ अमित ही ऐसा था जिसके चेहरे पर उदासी थी। सब उत्साहित थे, लेकिन अमित ही ऐसा था जिसपे अभी चेहरे पे अभी भी उदासी थी, वो बिल्कुल भी उत्साहित नहीं था। इस कल्पना मात्र से ही वह उदास था कि उसके माता पिताजी एक धनी घर की व्यक्ति लड़की के हाथों बेचना चाहते हैं। वो ये सोच के उदास हो रहा था कि एक धनी घर की लड़की को लाकर वो मुझे बेचना चाहते हैं। कौन? अमित के माता पिताजी। घर के सभी सदस्य नए नए वस्त्र पहनकर तैयार हो चुके थे। तभी बाहर से कार के हॉर्न की आवाज सुनी हुई। धनीमल जी की ड्राइवर उन सबको लिवाने के लिए कार लेकर आए थे। घर के सभी सदस्यों को धनीमल जी के घर जाना था सरिता को देखने के लिए, तो वो सब वस्त्र पहन के तैयार हो गए थे और बाहर ही निकल रहे थे। तब बाहर से कार आकर हॉर्न बजाई। धनीमल जी अपने पैसे का रूप दोबारा दिखा रहे थे। धनीमल जी एक ड्राइवर भेजे थे का नई नवेली कार के साथ अमित के अमित परिवार को लेने के लिए, उनके घर तक पहुंचाने के लिए। मायाराम जी, उनकी पत्नी, अमित व उसकी बहन मधु सभी उस कार में बैठकर चल दिए। धनीमल जी की कोठी के बाहर कार रुकी। ड्राइवर ने उतरकर कार का दरवाजा खोला। यह सब देखकर मायाराम जी को लगा कि इस समय के लिए वह बड़े अवसर से कम नहीं है। मायाराम जी अपने आप को बहुत प्राउड फील करने लगे कि वो एक बहुत बड़े अफसर है। जैसे ही मायाराम जी कार के अंदर बैठे, ड्राइवर ने आगे कार का दरवाज़ा बंद किया। उसके बाद फिर धनीमल जी की कोठी के बाहर जब कार रुकी तब ड्राइवर ने आके कार का दरवाज़ा खोला, फिर मायाराम जी उतरे। ये सब देख के मायाराम जी को बहुत अपने ऊपर प्राउड फील हो रहा था कि वो जो करने जा रहे हैं वो बहुत ही अच्छा काम है।
कोठी का दरवाज़ा खुलते ही जैसे उन्होंने सबसे अंदर प्रवेश किया, उन्हें लगा मानो स्वर्ग में आ गए हैं। वो इतना सुंदर था कि लग रहा था स्वर्ग में है। कोठी के बाहर लॉन में घास मखमल के समान बिछी थी। लॉन में बेत की सुंदर रंग बिरंगिया कुर्सी पड़ी थी। रंग बिरंगे फूल के गमले कोठी की शोभा में चार चाँद लगाए थे। ये पूरा पैराग्राफ जो तीन चार लाइन का है, ये पूरा पैराग्राफ आपको लर्न करना पड़ेगा। इस पैराग्राफ का, ये एक पैराग्राफ का हर एक वर्ड एक क्वेश्चन का आंसर है। तभी उनके ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खुला। धनीमल जी बाहर आए। जब वो कोठी के अंदर घुसे, कोठी में अंदर जाके ये सब चीज़ें रखी हुई थी। और थोड़ा अंदर बढ़ते ही घर का दरवाज़ा था, जो ड्राइंग रूम का दरवाज़ा था, वो मेन डोर था, वो ओपन हुआ। धनीमल जी बाहर आए और उनका सबका विशेष स्वागत किया गया। घर के सारे नौकर खाकी वर्दी में थे। अनेक प्रकार के मिष्ठान, फल व मेवा उनके लिए रखे गए थे, परंतु सभी को उत्सुकता थी सरिता को देखने की। सब फल, मेवा, मिष्ठान, ये सब किसी से कोई भी उत्सुक नहीं थे। सबको बस देखना था सरिता को। मायाराम जी ने सरिता को बुलाने के लिए कहा। मायाराम जी बोले धनीमल जी के कि अब सरिता को बुलवाया जाए। सरिता को कमरे में बुलाया गया। उसके हाथ की, उसके साथ उसकी चाची भी आई। सरिता के चेहरे को देखते ही अमित के पैर तले धरती खिसक गई। कितनी प्रशंसा की जा रही थी सरिता की। नाक नक्श में सिर्फ़ उसकी आँखें बड़ी थी। रंग तो मीनू के सामने भी कई ज़्यादा गिरा हुआ था। सरिता जब बाहर आई, तब ये अमित देखते ही अमित एकदम चौंक गया कि पहले उसकी कितनी प्रशंसा की जा रही थी, लेकिन नाक नक्श में तो वो अमित से भी बेकार थी। बस उसकी आँखें ही बड़ी थी और रंग तो मीनू से ज़्यादा ही गिरा हुआ था। सरिता को अमित की माँ के पास बैठ, पास वाली कुर्सी पर बिठाया गया। जैसे कि हनुमान जी को लगता था कि अमित के परिवार में सिर्फ़ उसकी माँ ही सबसे ज़्यादा उत्सुक है। धनीमल जी सही अपनी बेटी को अमित की माँ के पास वाली कुर्सी पे बैठा दिए। माँ सरिता से घुल मिलकर बातें करने लगी। उन्होंने उन्हें उसके उस रूप में ही सुंदरता नज़र आ रही थी। वो जैसी है, अमित की माँ उसी में खुश थी, क्योंकि उसको तो बस सरिता के पैसों से मतलब था। अमित व उसकी बहन मधु चुपचाप बैठे रहे। माँ को हँसते देखकर उसके दिल में तूफ़ान उठ रहा था। क्या रूप नज़र आ रहा है माँ को इसमें? क्या सरिता मीनू से ज़्यादा सुंदर लगी माँ को, या उसके पैसे के कारण सुंदरता बढ़ गई है? अनेक प्रश्न अमित के दिमाग में घूमने लगे। अमित वहाँ पे कुछ बोल नहीं पा रहा था, लेकिन उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे माँ के अगेंस्ट में।
धनीमल जी व मायाराम जी आपस में बैठे कुछ बातें करने लगे। सब वहाँ से उठकर चल लिए। अमित व सरिता को एकांत में बात करने के लिए अवसर दिया गया। अमित ने सरिता से कुछ प्रश्न पूछे। अमित ने मीनू से जो प्रश्न पूछे थे, वही प्रश्न अमित सरिता से भी पूछ रहा है। <clears throat> Amit ने पूछा, आपकी किस चीज़ में रुचि है? सरिता ने टपक से उत्तर दिया, मुझे पेंटिंग व कार ड्राइविंग में विशेष रुचि है। जैसे मीनू ने हर एक सरिता का उत्तर अमित मीनू से कंपेयर करता जा रहा था। इसके अलावा आप घर के काम कर लेती है? मुझे घर के काम नहीं आते। घर में चार चार नौकर है, काम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। वैसे मुझे घर के काम में विशेष रुचि नहीं है। सरिता ने निसंकोच जवाब दिया। शादी के बाद यदि काम करना पड़े तो आप किस प्रकार करेंगी? सरिता तपाक से बोली, पिताजी, शादी के बाद मेरे साथ एक नौकर भेज देंगे, वही सारा काम करेगा। उसका यह जवाब सुनकर अमित भौचक्का रह गया। हम कुछ समय बाद उसने फिर प्रश्न किया, तुम्हारी एजुकेशन क्या है? मैंने सेकेंड डिवीज़न से एमए पास किया है। उनकी बातें चल रही थी कि सभी लोग ने कमरे में प्रवेश किया। इसके बाद खाने पीने का कार्यक्रम चला। धनीमल जी विशेष आग्रह के साथ सबको खिला पिला रहे थे। अमित का दिल अंदर से कुछ भी खाने का नहीं कर रहा था, परंतु उसके सबके विशेष आग्रह पर उसे खाना पड़ा। सरिता के पिताजी व अमित के पिताजी बहुत समय तक बातें होती रही। उसके बाद उन्होंने घर के लिए प्रस्थान किया। घर पहुँचने पर सबने सरिता के बारे में अपने अपने विचार प्रकट किए। सबसे पहले माँ बोली, क्या बुराई है सरिता में? मुझे तो अच्छी लग रही थी। रंग जरा सा गिरा हुआ है तो क्या हुआ? शादी के बाद निखर आता है रंग रूप। पिताजी के मुँह से तो धनीमल जी के द्वारा दिए जाने वाले पाँच लाख रुपए बोल रहे थे। देखो जी, लड़की देखने में तो अच्छी है, क्या बुराई है उसमें? जहाँ तक रंग की बात है, इस दुनिया में दो ही रंग होते हैं, गोरा या काला। शादी तो सभी की होती है। पर पिताजी, या तो कोई ज़रूरी नहीं, ये काली भाभी ही हमारे घर में आए। अमित की बहन मधु ने कहा। सब अमित सरिता के बारे में डिस्कशन करने लगे घर पहुँचने के बाद। माँ भी उसके फॉर्म में थी, सरिता के पिताजी भी सरिता के फॉर्म में थे। मधु तो अगेंस्ट में थी और अमित बिल्कुल अगेंस्ट में था। अमित का बिल्कुल मन ही नहीं था। अमित चुपचाप बैठा हुआ था। इसमें पिताजी क्या बोलते हैं? तू चुप रह, तू क्या जानती है इस बारे में? मधु ने जब बोला कि काली भाभी हमारे घर में क्यों आनी चाहिए, तब पिताजी उसको चुप करा देते हैं। पहले मधु बिल्कुल नहीं बोलती थी, लेकिन जब थोड़ा सा मधु सरिता के अगेंस्ट में बोली तो पिताजी उसको छोटा बोल के चुप करा देते हैं। अमित सरिता के बारे में तुम्हारा क्या विचार है? अमित तो काफ़ी उदास नज़र आ रहा था। उदासी भरे स्वर में बोला, पिताजी आप मुझसे क्या पूछ रहे हैं? आपने मेरी शादी धनीमल जी बेटी के कराने का ठान ही ली है तो कर लीजिए। जहाँ तक मेरी पसंद है, मुझे तो सरिता बिल्कुल पसंद नहीं है।
बेटे की यह शब्द सुनकर मायाराम जी को लगा कि बेटे के साथ ज़बरदस्ती की जा रही है। एक बार पिता के नाते उनके हृदय में यह भाव उठा कि बेटी की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करना उचित नहीं है। अभी इस भाव में डूबे हुए थे कि दूसरी ओर से उनकी पत्नी ने अपने विचार प्रकट किए। हमारे समय कौन लड़का लड़कियों को दिखाया जाता था? सबकी शादी ऐसे ही हो जाती थी। आजकल लड़कों को लड़कियाँ क्या दिखाने लगे हैं? बस हज़ारों कमियाँ निकालते हैं लड़कियों में। माँ को बहुत गुस्सा आया इस बात पे। उन्होंने अमित को ताना मारते हुए ये वाक्य कहा। ये वाक्य आपको याद करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन का आंसर है। एक मिनट का मौन रखने के बाद उन्हें फिर से बोलना शुरू कर दिया। क्या जमाना आ गया है आजकल लड़कों, लड़कियों से पूछो मत, बहुत दिमाग खराब हो रहे हैं। यह सब व्यंग अमित चुपचाप सुनता रहा। पढ़ा लिखा नवयुवक होने पर उसमें इतना साहस नहीं था कि माँ की बात का विरोध कर सके। माँ के व्यंग उसके हृदय में तीर के भांति चुभ रहे थे, परंतु वह इतना साहस न बिटोर पाया कि माँ से कुछ कहा जा सके। चुपचाप छोटा सा मुँह लेकर अपने कमरे में चला गया।
I hope मैंने आपको जो पढ़ाया आपको समझ में आ गया है। कभी कोई डाउट तो मुझे कमेंट करके पूछना। मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। मेरे thank you, bye.